आज की वीडियो में मैं आपको इस तरीके की बाजू का बहुत ही प्यारा डिज़ाइन बनाना सिखाऊंगी और वो भी बहुत ही आसान तरीके से। आप इसे बड़ी ही आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस तरह की बाजू बनाने के लिए सबसे पहले आपको बाजू की कटिंग कर लेनी है और जितनी भी आपको बाजू की लंबाई चाहिए आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं। तो मैंने जो इसकी लंबाई रखी है वो मैंने साढ़े बारह इंच रखी है और ये जो इसके मुड्डे हैं यहाँ पे आपको बीचों बीच में कट लगा देना है। और डिज़ाइन के लिए मैंने ये दो पट्टी कट करी हैं। आप किसी भी कलर की पट्टी कट कर सकते हैं जिस कलर की आप इसके ऊपर लगाना चाहते हैं। जो इस कपड़े की लंबाई है वो अठारह इंच है और जो इसकी चौड़ाई है वो तीन इंच है। इसी तरह से मैंने ये दो पट्टी कट करी हैं। आपको इन दोनों में से एक पट्टी को लेना है, इसे आपको डबल में फोल्ड करना है और इस पर आपको इस तरह से सिलाई लगा देनी है। मैंने इन दोनों पट्टियों पर सिलाई लगा दी है। सिलाई लगाने के बाद आपको इन दोनों पट्टियों के अंदर कट लगाने हैं ताकि ये पट्टी अच्छे से सीधी हो जाए और इसके अंदर बिल्कुल भी झोल ना आए। मैंने इन दोनों पट्टियों के अंदर अच्छे से कट लगा दिए हैं। उसके बाद में आपको एक तिल्ली लेनी है, आप कुछ भी ले सकते हैं इसे सीधा करने के लिए, और इसे आपको इस तरह से इसके अंदर डालना है और आपको इसे इसकी मदद से सीधा कर देना है। और इसी तरह से आपको जो दूसरी वाली पट्टी है इसे भी आपको सीधा करना है। सीधा करने के बाद आपको इसके अंदर अच्छे से परेस लगा लेनी है। मैंने इसके अंदर परेस लगा दी है। ये जो हमने इसके अंदर सिलाई लगाई थी इस वाली सिलाई को आपको बिल्कुल बीचों बीच में करना है और फिर आपको इसके अंदर दोनों तरफ अच्छे से परेस लगा देनी है। फिर आपको इसके अंदर से चार इंच लंबी और तीन इंच लंबी पट्टियां कट करनी हैं। तो मैंने इसके अंदर से चार इंच लंबी और तीन इंच लंबी पट्टियां कट कर ली हैं। फिर मैं इन्हें साइड में रख दूंगी और फिर आपको बाजू को लेना है। फिर आपको इसे खोलना है बाजू को और इस कट को आपको इस तरह से पकड़ना है और मोहरी पे बिल्कुल इसके सामने आपको एक कट लगाना है और यहाँ पे आपको सीधा चौक की मदद से एक निशान लगाना है।
फिर आपको इस पट्टी को लेना है और आपको इसकी चौड़ाई नापनी है कि कितनी है। जितनी भी इसकी चौड़ाई है उसी हिसाब से आपको इसके अंदर निशान लगाना है। तो इसकी जो चौड़ाई है वो एक इंच है, तो आपको दोनों तरफ आधे आधे इंच की दूरी पे निशान लगाना है चौक की मदद से। फिर आपको चार इंच लंबी वाली पट्टी को रखना है यहाँ पे और एक इंच के करीब कपड़े को आपको अंदर की तरफ को दबा देना है। फिर इस वाले कोने पे आपको जाना है और इस तरह से करना है इस वाले कोने को आपको। फिर यहाँ वाले कपड़े को भी इसी तरह से आपको फोल्ड करना है, इसे आपको एक तिकोनी शेप दे देनी है। फिर आपको नीचे वाले कपड़े को आधे इंच के करीब अंदर की तरफ को फोल्ड करना है, इसके ऊपर चढ़ा देना है आपको और इसके अंदर आपको सिलाई लगा देनी है कि ये खुले ना। फिर आपको तीन इंच लंबी वाली पट्टी को लेना है और इसे आपको इसके नीचे रखना है और इसके अंदर आपको एक सिलाई लगा देनी है। फिर आपको इसे इस तरह से फोल्ड करना है और इसके अंदर आपको सुई की मदद से टाँके लगा देने हैं। मैं आपको इसे लगा के दिखाती हूँ दोनों को कि आपको इन पट्टियों को इसके अंदर किस तरीके से लगाना है। इसे फोल्ड करने के बाद आपको सुई को लेना है। सुई को आपको यहाँ पे बिल्कुल बीचों बीच में डालना है और इसके अंदर आपको सुई की मदद से टाँके लगा देने हैं। फिर इसके अंदर आपको गांठ लगा देनी है और धागे को आपको कट कर देना है। तो आप देख सकते हैं लगने के बाद कितनी प्यारी लग रही है। फिर आपको चार इंच लंबी वाली पट्टी को लेना है और इस पट्टी को आपको इसके नीचे रखना है और इसके अंदर आपको एक सिलाई लगा देनी है।
फिर आपको एक इंच के करीब कपड़े को अंदर की तरफ को फोल्ड करना है और इस वाले कोने के कपड़े को आपको यहाँ पे लेके आना है और इसे आपको इस तरह से करना है। फिर से आपको एक तिकोनी शेप देनी है और नीचे से आधे इंच के करीब कपड़े को इसके ऊपर की तरफ को फोल्ड करना है और उसके अंदर आपको सिलाई लगा देनी है। फिर आपको तीन इंच वाली लंबी पट्टी लेनी है और इसे इसके ऊपर रखना है और इसके अंदर आपको एक सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद आपको इसे इस तरह से फोल्ड करना है और इसके अंदर आपको सुई की मदद से टाके लगा देने हैं जैसे हमने पहले लगाए थे। जिस तरह से मैंने आपको इतने बीच के अंदर इन पट्टियों की मदद से ये डिज़ाइन बना के दिखाया है, इसी तरह से आपको इस पूरी बाजू के अंदर इन पट्टियों की मदद से इस डिज़ाइन को बनाना है। मैंने इस पूरी बाजू के अंदर इस डिज़ाइन को बना दिया है। उसके बाद में मैं इसके अंदर शीशे लगा रही हूँ। आप चाहें तो इसके अंदर बटन, मोती आप कुछ भी लगा सकते हैं। आप इसे अपनी इच्छा के अनुसार रख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कितने आसान तरीके से हमारी बाजू का कितना बढ़िया डिज़ाइन बनके तैयार हुआ है। आप इसे बड़ी ही आसानी से अपने घर पे बना सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए इसी तरीके की वीडियो लाते रहेंगे।